हे गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल तो फिर से मैं आ गई हूँ एक छोटा चा वीडियो लेके तो मैं छोटा छोटा ही वीडियो लेकर आती हूँ आप सबको तो पता ही होंगे जो मेरा ओल्ड वीवर से और जो न्यू वीवर से उनको पतार लग जाएगा मेरा वीडियो करती हूँ तो फ्रें मैंने अपने बालों में दो दो बार सेंपू लगाया है पर वीडियो बड़ा ना बन जाए इसलिए मैंने चोटा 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 क्लीपिंग बना कर एडिटिंग दिया है और बहुत अच्छे से मैंने सेंपू करके फिर उसके बाद अपने बालों को धो लिया है मतले चोटा कर दिया है और अच्छे सेंप कर दो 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 ना कर पार है अजसा कर दो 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 कि मैंने अपना को दो बालों कमने आएब एच्छे से अपनी बालों को मैंने धोया और बहुत पर धोया है, उसके बाद अच्छे से कंडिशनल लगा लिया, फिर मैंने नहा लिया। मैं आ गई अपनी रूब में और अपने बालों को शुखाने के लिए। क्योंकि मेरे बालो में स्मूथनिंग करके रखी है तो इसके बाद मुझे सीरम लगाना पड़ेगा सीरम लगाने के बाद में बालो को शुखा लें जो उठाया इसे कि मुझे ऐसे खुला छोलना पसंद दें के नाच्छी दी सुख जाए तो इसलिए में पहले बालो में जो पानी है उसको मैं पोच लेती हूँ उसके बाद में सीरम लगा लेती हूँ कि मुझे बालो कि मुझे बालो कि मुझे बालो कि मुझे लेती हूँ मैंने सीरम अच्छे से लगा लिया और बहुत सारा लगाया मैं एफ से भी मेरा बाल लंबा है तो मैं बहुत सारा सीरम लगाती हूँ आप मैं कंगी कर रही हूँ थोड़ा थोड़ा कंगी करने के बाद मैं सिंदू लगाती हूँ सिंदू लगाने के बाद मुई दायर से आपने बालों को सुखा ले थे और मैं देख रही थी मेरा बाल नीचे कितना गीरा है क्योंकि बहुत जादा बाल ज़र रहे है हाँ ये ज़रते ही है स्मूधनिंग के बाद बहुत जादा बाल पर आज का वीडियो कैसा लगा कॉमन में जरूर बताना में दूर बताना